हेलो दोस्तों स्वागत है आपको अपने चनल चोहान पेप्रिकेशन में तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है हमारे सभी मिस्तरी और भाईयों के लिए और हमारे सभी सब्सक्राइबर सोगे लिए क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले है मिस्त्री के काम में काम आने वाली गोडी के बारे में और घर में चोटे-मोटे कामों में काम आने वाले गोडी के बारे में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरे लोहे की गोड़ी बनाए किसे जाती है और बनाए जाती है तो इसमें किस-किस मेटरियल का इस्तमाल किया जाता है इस गोड़ी की साइस क्या होने वाली है और इसकी प्राइस क्या होने वाली है आज हम इन सभी टो मतलब दो पिट का टाप होने वाला है उपर को कर starter हो इस घोडी की हाइट की बारे हम बात करें तो इस घोडी की हाइट होने वाली हे छह फिट की आप देख सकते हैं अप देख सकते हैं उपर का टाप भी हमने इस तरह से लगाया है आप देख सकते हैं कि इस घोडी के निजले हिस्से में हमने चार इंगल दो-दो फिट की वेल्ड कर रखी है और इस घोडी की स्टेप की बात करें तो इस घोडी में हमने चार स्टेप लगा रखे हैं एक हो गया और एक इस्टेप दीये हैं आप देख सकते हैं और दो तरफ हमने इस्टेप नहीं दिये हैं बीच में सिर्फ सपोर्ट के लिए दो इंगल लगा रखी है आप देख सकते हैं पूरी गोड़ी इस तरह से दिखाई देती है तो दूस्तो यह तो बात होती है गोडी के साइस के बारे में और गोडी के मेट image बारे में अब बात करते हैं गोड़ी बहुत ही मजबूत अच्छी है तो इस गोड़ी का वेट नोर्मल होने वाला है है तो देख सके हैं इस गोड़ी के प्राइस के बारे में तो दोस्तों आपको मैं बता दू कि ये गोडी फेब्रिकेशन वरकर्स जो होते हैं वो आपको 80-85 रुपे किलो में ये गोडी बना कर दे देंगे तो इस आप से अगर इसके वजन की बात करें तो अपन ने इसका वजन देखा था 31 किलो 800 ग्राम तो आपको 2700 रुपय में गोडी मिलने वाली है आप देख सकते हैं इस घोडी की फुल हाइट और लेंथ अगर आपको भी इस तरह की गोडी बनवानी है तो आप इस मोडल में गोडी बनवा सकते हैं तो दोस्तों आपको ये हमारे द्वारा बनाए का गोडी और हमारी वीडिय नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते रहते हैं तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत जय सभीदान